हेलो गाइज, एक न्यू वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपका भी एक शॉर्ट्स यूट्यूब चैनल है जिस पर आप शॉर्ट्स वीडियो डेली अपलोड करते हो लेकिन आपकी वीडियो पर Views नहीं आते हैं, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल में बताने वाला हूं आपको किस तरह से शॉर्ट्स वीडियो को अपलोड करना होता है, किस टाइप के आपको हैशटैग लगाने होते हैं। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है टाइटल, टैग्स और डिस्क्रिप्शन, इन तीनों का किसी भी शॉर्ट्स वीडियो को वायरल करने में कितना इंपॉर्टेंट रोल होता है। और इसके अलावा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं आपको स्टार्टिंग में किस टाइप के Topics पर शॉर्ट्स वीडियो बनानी चाहिए जिससे आपकी शॉर्ट्स वीडियो जल्दी वायरल हो जाए। तो आज की ये वीडियो दोस्तों इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ नॉलेजफुल होने वाली है, आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। और दोस्तों, हमेशा मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आपको कौन कौन सी ट्रिक्स को फॉलो करना होता है अपने किसी भी शॉर्ट्स वीडियो को वायरल कराने के लिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, जो भी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं सब कुछ आपको प्रूफ के साथ और प्रैक्टिकली करके यहां पर दिखाने वाला हूं। और दोस्तों, मैं एक जानकारी आपको और देना चाहूंगा, जब भी आप अपने शॉर्ट्स वीडियो के टाइटल को फिल करते हो तो वहां पर आपको किस टाइप के हैशटैग को यूज करना होता है वो भी मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में बताने वाला हूं। तो यहां पर दोस्तों आप देख पा रहे हो, मैंने यहां पर अपने डिजिटल बोर्ड को ओपन किया हुआ है। तो यहां पर मैं एक यूट्यूब चैनल को ओपन करके आपको दिखा देता हूं, जिससे कि आपको कुछ चीजें अच्छे से क्लियर हो पाए। यहां पर चैनल का नाम है रूल्स ऑफ सिग्मा। यहां पर मैं टाइप करता हूं रूल्स ऑफ सिग्मा। यहां पर आप देख पा रहे हो टॉप पर यह यूट्यूब चैनल आ चुका है। जैसे ही मैंने रूल्स ऑफ सिग्मा सर्च किया, इस चैनल को यहां पर मैं ओपन कर लेता हूं। इस पर 2,31,000 सब्सक्राइबर हैं और अप्रोक्स 146 वीडियो यहां पर अपलोड की जा चुकी हैं। तो यहां पर मैं कोई भी एक वीडियो ओपन करता हूं, यहां पर देख पा रहे हो ये एक वीडियो, इसको मैं यहां पर ओपन करता हूं। यहां पर मैंने इस वीडियो को ओपन कर लिया है। दोस्तों, यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा, इस यूट्यूब चैनल पर सिर्फ शॉर्ट्स वीडियो को अपलोड किया जा रहा है। यहां पर आप देख पा रहे हो इस वीडियो पर टोटल Views आ चुके हैं 1,15,000। ये यहाँ पर आप देख पा रहे हो टोटल Views 1,15,000, 9 कमेंट्स और लाइक 5.94 के। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इस वीडियो का टाइटल के बारे में, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो इसमें ओनली सिग्मा रूल लिखा हुआ है, बाकी इन्होंने कुछ छोटे छोटे कीवर्ड्स को यहाँ पर ऐड किया हुआ है और साथ में hashtag shorts, hashtag sigma rule ये इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इस वीडियो के टैग सेक्शन की, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो 8 से 10 टैग्स ओनली यहाँ पर लगाए हुए हैं। किसी भी यहाँ पर ऐसे हाई वॉल्यूम टैग को ऐड नहीं किया हुआ जिससे ये वीडियो वायरल हो जाए, लेकिन फिर भी इस वीडियो पर अच्छे खासे Views आए हुए हैं और इस चैनल की हर वीडियो पर अच्छे खासे Views आपको देखने को मिलेंगे। ये सारी चीजें मैंने आपको क्यों दिखाई, ये सब कुछ आपको आगे समझ आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हो साइड में मेरे मोबाइल फोन की स्क्रीन को। सबसे पहले हम जानते हैं जब भी आप शॉर्ट्स वीडियो अपलोड करते हो तो आपको कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप शॉर्ट्स वीडियो शूट करोगे, शूट करने के बाद आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना होता है और यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद चार ऑप्शन मिलेंगे। एक ऑप्शन आपको मिलता है क्रिएट ए शॉर्ट्स, एक मिलता है अपलोड ए वीडियो, एक गो लाइव और क्रिएट ए पोस्ट। लेकिन यहां पर आप सबसे बड़ी गलती क्या करते हो, यहां पर आपकी सबसे बड़ी गलती होती है आप यहां पर क्रिएट ए शॉर्ट पर क्लिक करके अपनी शॉर्ट्स वीडियो को अपलोड कर देते हो। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा, मैंने जिस यूट्यूब चैनल को आपके सामने ओपन करके दिखाया है, मैं इस चैनल पर एक बार फिर से अगेन विजिट करता हूं और यहां पर मैं जाता हूं वीडियो सेक्शन में। दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हो इस चैनल पर शॉर्ट्स वीडियो जरूर अपलोड की गई है, लेकिन कोई भी वीडियो शॉर्ट्स फॉर्मेट में अपलोड नहीं की गई। यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप क्रिएट ए शॉर्ट्स पर क्लिक करके अपनी वीडियो को अपलोड करते हो तो आपकी वीडियो पर सिर्फ शॉर्ट्स फीड से व्यूज आएंगे, ब्राउजर फीचर से या फिर सजेस्ट से आपकी वीडियो पर कभी भी व्यूज नहीं आएंगे। तो यहां पर यह नुकसान होता है, जब भी आप शॉर्ट्स वीडियो अपलोड करो तो यहां पर आपको अपलोड ए वीडियो वाले सेक्शन का यूज करना है। इससे आपको फायदा क्या होगा, अगर आप अपलोड ए वीडियो वाले सेक्शन को यूज करते हो शॉर्ट्स वीडियो को अपलोड करने के लिए, तो आपकी वीडियो शॉर्ट्स फीड में भी जाएगी, आपकी वीडियो पर ब्राउजर फीचर से भी व्यूज आएंगे, होम पेज से भी व्यूज आएंगे और आपकी वीडियो सजेस्ट भी की जा सकती है किसी दूसरी वीडियो के नीचे, और साथ में आपकी वीडियो पर एड्स भी देखने को मिलेगी, आपकी अर्निंग भी यहाँ से इंक्रीज हो जाती है। तो सबसे पहला काम आपको करना होता है, जब भी आप शॉर्ट्स वीडियो अपलोड करो तो यहाँ पर आपको अपलोड ए वीडियो ये वाला सेक्शन आपको यूज करना है, आपको क्रिएट ए शॉर्ट ये वाला यूज नहीं करना है। तो यहाँ पर मैं एक शॉर्ट्स वीडियो अभी अपलोड कर देता हूँ। यहाँ पर मैं एक डमी शॉर्ट्स वीडियो अपलोड करूंगा जिससे आपको सारी चीजें यहाँ पर अच्छे से मैं क्लियर कर पाऊँ। तो यहाँ पर मैं इस वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होता है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन मिलता है आपको टाइटल। टाइटल में आपको एक अच्छा सा टाइटल यहाँ पर ऐड करना होता है। टाइटल में आपको ये ध्यान रखना है, कोई भी यहाँ पर आपको सर्चेबल टाइटल ऐड करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा टाइटल की कोई भी ज़्यादा अहम वैल्यू नहीं होती है। जैसे कि यहाँ पर आपने एक फनी वीडियो बनाई तो यहाँ पर आप टाइटल डाल दीजिए funny video, only funny video आपको यहाँ पर टाइप करना है। इसके अलावा यहाँ पर आपको ज़्यादा लंबा चौड़ा टाइटल ऐड करने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा सबसे जो इंपॉर्टेंट होता है, जब भी आप शॉर्ट्स वीडियो अपलोड करो जो उसका टाइटल होता है तो इसमें आपको तीन हैशटैग ऐड करने होते हैं। आप नोट कर लीजिए, तीन हैशटैग। कौन कौन से वो हैशटैग होते हैं वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो सबसे पहला हैशटैग होता है दोस्तों, यहाँ पर आपको टाइप करना है हैशटैग शॉर्ट्स, उसके बाद आपको स्पेस देना है और यहाँ पर आपको लिखना है यूट्यूब, youtube shorts. इसको आपको एक साथ जोड़ के लिखना है, बीच में आपको गैप बिल्कुल भी नहीं देना है और यहाँ पर आपको हैशटैग टाइप कर देना है। यहाँ पर दो हैशटैग हो चुके हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको थर्ड वाला जो हैशटैग ऐड करना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है शॉर्ट्स वायरल। ये तीनों हैशटैग आपको अपनी हर शॉर्ट्स वीडियो के टाइटल में ऐड करने ही करने हैं। टाइटल आप चेंज कर सकते हो अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग, लेकिन आपको हैशटैग यही सेम तीनों ऐड करने हैं। पहला हैशटैग शॉर्ट, दूसरा YouTube Shorts, तीसरा शॉर्ट्स वायरल। ये तीनों काफी इंपॉर्टेंट हैशटैग होते हैं शॉर्ट्स वीडियो को वायरल करने के लिए। इतना करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है ऐड डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर आपको किसी भी सोशल मीडिया लिंक्स को शेयर करने की जरूरत नहीं होती। यहाँ पर भी आप अच्छे खासे टैग्स ऐड कर सकते हो कॉमा लगाकर। इसके अलावा यहाँ पर आपको इसको अनलिस्टेड रहने देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको इसको अपलोड कर देना है। यहाँ पर आपको सिर्फ इतना काम करना है, इसके अलावा और कोई भी काम करने की आपको जरूरत नहीं होती।
जब भी आप अपनी वीडियो को YouTube application के थ्रू अपलोड करो। ये सब करने के बाद आपको जाना है अपने YT studio में। तो यहाँ पर मैं YT studio में इस वीडियो को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो मैंने यहाँ पर YT studio को ओपन कर लिया है। थोड़ा नेटवर्क इशू है तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। यहाँ पर ये ओपन हो चुका है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने यहाँ पर अपने एक डमी चैनल पर शॉर्ट्स वीडियो अपलोड की है, क्योंकि मेन चैनल पर मैं शॉर्ट्स वीडियो अपलोड नहीं करता हूँ, तो इसलिए वहाँ पर मैंने वीडियो अपलोड नहीं की है। यहाँ पर मैं जाता हूँ कंटेंट पर। कंटेंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे ये वीडियो थोड़ी देर में यहाँ पर आ जाएगी। ये आ चुकी है टॉप पर। यहाँ पर जो ये वीडियोज वाला सेक्शन है, यहीं पर आपको ये वीडियो देखने को मिलती है। शॉर्ट्स वाले सेक्शन में ये वीडियो आपको नहीं मिलती है, क्योंकि आपने इसको शॉर्ट्स फॉर्मेट में अपलोड नहीं किया है और आपको शॉर्ट्स फॉर्मेट में इसको अपलोड भी नहीं करना होता। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हो, एक मिनट से जो भी कम की वीडियो होती है वो शॉर्ट्स वीडियो में कंसिडर की जाती है। तो ये करने के बाद आपको यहाँ से इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर पेंसिल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होता है, एडिट वाले ऑप्शन पर। एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने डिस्क्रिप्शन को ओपन करना होता है और यहाँ पर जो भी आपका टॉपिक है उस टॉपिक के रिलेटेड आपको अच्छे खासे यहाँ पर टैग्स ऐड करने हैं और आपको कॉमा लगाकर यहाँ पर टैग्स ऐड करने हैं। टैग्स आप अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग कुछ भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आप हैशटैग भी यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ टैग्स ऐड करने होते हैं कॉमा लगाकर। इसके अलावा हम बात करते हैं विजिबिलिटी की, इसको आपको अभी अनलिस्टेड रहने देना है। बाद में इसको आपको किस तरह पब्लिक करना होता है, आपको इंस्टेंट प्रीमियर करके इसको अपलोड करना होता है या फिर आपको डायरेक्ट पब्लिक करना होता है, वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन को अभी कुछ नहीं करना। इसके अलावा यहाँ पर आपको थर्ड ऑप्शन मिलता है ऑडियंस का। इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपकी वीडियो बच्चों के लिए तो यहाँ पर आप yes it's made for kids इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो, और अगर आपकी वीडियो बच्चों के लिए नहीं है तो सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको आप यहाँ से बैक कर दीजिए। ये करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है ऐड प्लेलिस्ट। अगर आपने प्लेलिस्ट बनाई हुई है तो उसमें आप ऐड कर सकते हो, वरना कोई इशू भी नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है मोर ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। मोर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलता है ऐड टेक्स्ट। इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आपको टेक्स्ट ऐड करने होते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट टेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको नोट करा देता हूँ, वो सब नोट कर लीजिए। वो टेक्स्ट आपको हर वीडियो में ऐड करने हैं। पहला टेक्स्ट होता है शॉर्ट्स, आपको शॉर्ट्स लिखना है हर टेक्स्ट सेक्शन में। इसके अलावा YouTube shorts, viral shorts, shorts video, shorts viral, इस तरह के जो भी शॉर्ट्स से रिलेटेड टैग्स हैं उन सभी को यहाँ पर आपको ऐड करना है। उसके बाद जिस भी टॉपिक पर आपकी वीडियो है उससे रिलेटेड भी यहाँ पर आप टैग्स ऐड कर सकते हो। ये आपको सब कुछ यहाँ पर टैक्स सेक्शन में ऐड करना होता है। ये सब करने के बाद आपको यहाँ से बैक जाना है। बैक जाने के बाद अब आपको जाना है विजिबिलिटी में। लेकिन विजिबिलिटी में जाने से पहले यहाँ पर आपको एक क्लिक बैट थंबनेल ऐड करना होता है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप शॉर्ट्स वाले सेक्शन से वीडियो अपलोड करते हो तो वहां पर आपको थंबनेल ऐड करने में भी थोड़ी प्रॉब्लम फेस होती है। लेकिन आप अपलोड वीडियो वाले सेक्शन में जाकर अपनी वीडियो को अपलोड करते हो, शॉर्ट्स वीडियो को वहां से अपलोड करते हो, तो यहां पर आप कभी भी आसानी से थंबनेल ऐड कर सकते हो। यहां पर ये याद रखिए, जब भी आप थंबनेल क्रिएट करो, थंबनेल बनाओ, तो आप कोशिश कीजिए जो भी आपका थंबनेल हो वो एक क्लिक बैट थंबनेल हो, या आप थंबनेल नहीं भी बनाते हो और आपकी वीडियो बहुत अच्छी है तब भी शॉर्ट्स वीडियो को आप अपलोड कर सकते हो, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूँ, थंबनेल इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। अगर आपकी वीडियो अच्छी है तो शॉर्ट्स वीडियो विदाउट थंबनेल के भी वायरल हो सकती है। थंबनेल यहाँ पर इतनी इंपॉर्टेंट भूमिका नहीं निभाता है। आपने देखा होगा बहुत सारी शॉर्ट्स वीडियो को विदाउट थंबनेल के अपलोड किया जाता है और उन पर मिलियन में Views आते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको क्लियर कर दिया है, यह थंबनेल इतना इंपॉर्टेंट यहाँ पर नहीं होता है। यह सब करने के बाद आपको विजिबिलिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। यहाँ पर आपको पब्लिक पर क्लिक करके इसको बैक करना होता है और यहाँ से आपको सिंपल सेव करना होता है। ये सभी सेटिंग्स होती हैं जब भी आप अपनी वीडियो को अपलोड करते हो अपने यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको क्लियर कर दिए हैं। अब हम जानते हैं दोस्तों आपको स्टार्टिंग में किस टाइप के Topics पर शॉर्ट्स वीडियो बनानी चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, जब भी आप शॉर्ट्स वीडियो क्रिएट करो तो आपको अपनी शॉर्ट्स वीडियो में एक सस्पेंस क्रिएट करना है। आप कोशिश कीजिए आपकी वीडियो 15 से 20 सेकंड की हो और उसमें आपको एक सस्पेंस क्रिएट करना है, जिससे कि जो ऑडियंस होती है जो आपकी वीडियो को वॉच कर रही है वो आपकी वीडियो को लास्ट तक वॉच करे। यहां पर मैंने आपके साथ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट शेयर कर दिया है। दोस्तों आप जाइए शॉर्ट सेक्शन में और वहां पर आप वीडियो को देखिए, जिन वीडियो पर अच्छे खासे Views आए हुए हैं सभी वीडियो में एक सस्पेंस क्रिएट किया हुआ है, तभी उन वीडियो में अच्छे खासे Views आए हुए हैं। अगर आप अपनी हर वीडियो में एक सस्पेंस क्रिएट करते हो तो आपकी वीडियो पर अच्छे खासे Views आपको कुछ दिनों में ही देखने को मिल जाते हैं। शॉर्ट्स वीडियो को वायरल करने का एक ही trick होता है जो सबसे अहम होता है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है। आप जब भी शॉर्ट्स वीडियो क्रिएट करो तो अपनी वीडियो में एक सस्पेंस क्रिएट कीजिए जिससे कि ऑडियंस आपकी वीडियो पर रुक जाए। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है किसी भी शॉर्ट्स वीडियो को वायरल करने के लिए। और आपको इसी टाइप के Topics पर वीडियो बनानी होती है स्टार्टिंग में। जब आपकी वीडियो वायरल होने लग जाए उसके बाद आप टॉपिक को थोड़ा चेंज भी कर सकते हो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं शॉर्ट्स वीडियो को वायरल करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा जो शॉर्ट्स वीडियो होती है उन पर जो इंप्रेशन होते हैं कंपेयर टू लॉन्ग वीडियो के 10 गुना ज्यादा आते हैं। अगर आपकी किसी लॉन्ग वीडियो पर 1 मिलियन इंप्रेशन आए हुए हैं तो वहीं शॉर्ट्स वीडियो पर 10 मिलियन इंप्रेशन आपको देखने को मिल जाते हैं। शॉर्ट्स वीडियो को यूट्यूब जल्दी वायरल करता है, जल्दी से जल्दी ट्रेंडिंग सेक्शन में भेजता है। वहीं लॉन्ग वीडियो इतनी जल्दी वायरल नहीं होती है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी जानते हो अब शॉर्ट्स वीडियो से अर्निंग भी स्टार्ट हो चुकी है। सौ डॉलर से कम अमाउंट भी बहुत सारे शॉर्ट्स क्रिएटर को दिया जा रहा है जिनकी वीडियो पर कम Views आते हैं। तो इसलिए दोस्तों शॉर्ट्स वीडियो से भी आप आने वाले समय में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। दोस्तों यहां पर मैंने एक यूट्यूब चैनल को ओपन किया हुआ था, रूल्स ऑफ सिग्मा। इसको मैंने ओपन क्यों किया था तो मैं आपको बताना चाहूंगा। सबसे पहला जो पॉइंट मैंने यहां पर आपको दिखाया था, इस पर जो भी वीडियो अपलोड की गई है ये सभी वीडियो अपलोड है वीडियो वाले सेक्शन से अपलोड की गई है। क्रिएट ए अपलोड उस वाले सेक्शन से कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की गई है। इसके अलावा यहां पर मैंने आपको दिखाया यहां पर टैक्स ज्यादा मैटर नहीं करते हैं, आप कुछ टैक्स अपने अकॉर्डिंग यहां पर ऐड कर सकते हो। इसके अलावा मैंने आपको बताया जब भी आप टाइटल ऐड करो तो आपको टाइटल में हैशटैग ऐड करना है, hashtag shorts, hashtag YouTube shorts, hashtag shorts viral, ये तीन आपको हैशटैग अपनी हर शॉर्ट्स वीडियो में ऐड करने हैं। यहां पर इन्होंने तीन हैशटैग को ऐड किया हुआ है, इन्होंने अलग-अलग यहां पर ऐड किया हुआ है, लेकिन जो मैंने आपको बताए हैं आपको स्टार्टिंग में वही हैशटैग ऐड करने हैं, यूज करने हैं। मैंने यहां पर आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स शेयर की हैं। अगर आप इन सभी ट्रिक्स का सही से यूज करते हो, सही से इन ट्रिक्स को फॉलो करते हो, तो मैं आपको 200% लिख के दे सकता हूं आपकी शॉर्ट्स वीडियो भी बहुत जल्दी वायरल हो जाएगी और आपकी सभी शॉर्ट्स वीडियो पर अच्छे खासे Views आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।